आज के टाइम में जब हम taarak mehta की बात करते हैं तो हर किसी के ख्याल में एक चीज़ तो आती है कि दया भाभी आखिर कब वापस लौटने वाली है। जेठालाल भी इतने समय से अकेला एक सिंगल लाइफ ही जी रहा है एंड फैंस यही पूछ रहे हैं कि disha vakani की रिटर्न क्या कभी हमें आगे चलकर भी देखने को मिलेगी या फिर नहीं। तो गाइज मेरे ओपिनियन में I don't think कि disha vakani कभी भी इस सीरियल में वापस आने वाली है। और इस चीज़ को थोड़ा ब्रेक डाउन करते हैं और आइए जान लेते हैं कुछ ऐसे रीजंस जिस करके disha vakani कभी भी taarak mehta में नहीं लौटने वाली इन माय ओपिनियन। तो गाइस सबसे पहला जो बड़ा रीज़न है वो ये है कि disha vakani ओरिजिनली जब शो को छोड़कर गई थी तो उस समय पे वो मैटरनिटी लीव लेकर गई थी because वो प्रेग्नेंट थी एंड उन्हें टाइम देना था जो अपना न्यू बॉर्न बेबी घर में आएगा। तो गाइस 2017 में उनकी बेटी पैदा हुई थी एंड उसके बाद अब 2022 में उनका एक बेटा भी पैदा हुआ है। अभी के लिए उनके दो बच्चे हैं। तो गाइज़ अब भले ही इस मैटरनिटी लीव को लिए उनका इतना टाइम हो गया है बट उनका एक और बच्चा भी है जो कि सिर्फ दो साल का ही है, जो कि लड़का है, बड़ी लड़की है और छोटा लड़का है। तो गाइज़ इसमें जब बच्चे पैदा हो गए वहाँ पर सारा काम ख़त्म तो हो नहीं जाता, उसके बाद उनको बड़ा करना है, उनको सिखाना है, बोलना सिखाना है, स्कूल भेजना है, पढ़ाई करवानी है और वो सब, यानी कि बच्चा जब हो जाता है उसके बाद उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है पेरेंट्स वगैरह के ऊपर वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो यानी कि उनके दो बच्चे हैं एंड वो इतने समय से अपना फुल टाइम बच्चों को ही दे रही है और आगे जाकर उनको और ज़्यादा टाइम भी उन बच्चों को देना पड़ेगा because जब बच्चे दो हैं उनके तो ये जो उनका बिजी शेड्यूल है वो कम नहीं होने वाला, वो कम बिजी नहीं होंगी, बल्कि जैसे जैसे बच्चे बड़े होंगे वो और ज़्यादा बिजी ही होती रहेंगी उनको संभालने में। ये तो एक फैक्ट है जो कि हम हर कोई ही इसके बारे में जानता है। दूसरे एक और काफ़ी बड़े रीज़न के बारे में बात कर लेते हैं। तो गाइस अगर कोई दूसरा एक्टर या एक्ट्रेस होती तो डेफिनेटली वो बहुत ज़्यादा अर्ज होती कि इंडिया का सबसे ज़्यादा पॉपुलर कैरेक्टर्स में से एक है तो वो वापस आएँ और पेमेंट भी इतनी ज़्यादा होती है ऑफकोर्स लीड एक्ट्रेस की इस इतने बड़े शो में। लेकिन गाइस disha vakani की जहाँ पर शादी हुई है वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा रिच फैमिली में मैरिड हैं। तो सीरियल में भी काफ़ी रिच फैमिली में ही मैरिड थी, गड़ा फैमिली में, और रियल लाइफ में भी इनकी शादी हुई है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से जो कि काफ़ी ज़्यादा रिच फैमिली से बिलोंग करते हैं। यानी कि एक अच्छे परिवार में इनकी शादी हुई पड़ी है जिनको पैसे की बिल्कुल भी कोई कमी नहीं है एंड काफ़ी ज़्यादा लग्जरी लाइफस्टाइल जीते हैं। तो इसके बाद disha vakani को कुछ इस तरह का पैसे का लालच भी नहीं है कि taarak mehta में वापस आना है वापस आना है, वरना वो पहले ही आ जाती। और भी कई सारे एक्टर्स होते हैं जो कि प्रेग्नेंट होने के बाद, मैटरनिटी लीव के बाद एकदम से शोज़ में वापस चले जाते हैं because obviously पैसा हर किसी को चाहिए। लेकिन इस समय पे पैसा उनके लिए इस तरह की नीड नहीं है because इतने ज़्यादा अमीर घर में उनकी शादी हुई पड़ी है। एक और काफ़ी ज़्यादा बड़ा रीज़न है वो ये है कि गाइस अब भले ही ये लीड एक्ट्रेस थी सीरियल की एंड भले ही इनकी कोई पब्लिक लड़ाई नहीं हुई है असित मोदी के साथ, लेकिन जैसा कि हम जानते हैं taarak mehta के सेट के ऊपर जो इन्वायरमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिक रहता है। भले ही वो टॉक्सिसिटी इनके साथ नहीं होती थी या फिर दूसरे एक्टर्स के साथ होती थी, एंड हमें क्या पता कि disha vakani के साथ कभी कोई टॉक्सिसिटी नहीं हुई है, इतने सारे साल उन्होंने काम किया है एंड इवन जेठालाल तक के साथ जब बुरा व्यवहार हुआ है तो क्या पता disha vakani के साथ भी कभी ना कभी ना हुआ हो।
एंड अगर ना भी हुआ हो तो दूसरे एक्टर्स के साथ भी जब इस तरह का एनवायरनमेंट रहता है तो एक सेट पे टॉक्सिसिटी फैली होती है। एंड ऑफ कोर्स अब इतने साल इस शो से दूर रहने के बाद किसी का मन नहीं करेगा एंड Disha Vakani का मन नहीं करेगा कि वो वापस इसी वाली टॉक्सिसिटी में जाएं। अब तक तो उनको इस टॉक्सिसिटी की आदत भी छूट गई होगी। जब वो शो को छोड़कर इतने ज़्यादा साल से इस टॉक्सिसिटी से दूर रही हैं तो डेफिनेटली इस टॉक्सिसिटी में वापस जाने का वो नहीं सोचेंगी, because Taarak Mehta को लीव करना भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। कई सारे एक्टर जो कि छोड़ते हैं शो को वो बता के ही जाते हैं कि अगर कोई लीव करने का फैसला भी लेता है तो किस तरह से उनको टॉर्चर किया जाता है और उनसे एक दो साल नोटिस पीरियड के नाम पे निकलवा लिए जाते हैं सीरियल में, और अगर वो फिर भी एकदम से छोड़कर जाना चाहें तो उनके खिलाफ लीगल एक्शन ले लिया जाता है। तो गाइस इस तरह के काफ़ी रीजंस हैं जिस करके मुझे तो यही लगता है कि Disha Vakani कभी भी फ्यूचर में भी taarak mehta में रिटर्न नहीं करने वाली, और अगर कभी हमें Daya मिलेगी तो किसी नई एक्ट्रेस के रूप में ही मिलेगी। ये मेरा ओपिनियन है, ये मेरे रीजंस है जो कि मुझे लगता है, मेरी थिंकिंग है। कमेंट्स में बताइए आपको क्या लगता है, आप मेरे पॉइंट से एग्री करते हैं या फिर नहीं करते हैं। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो taarak mehta के फैंस के साथ। ऐसे और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को कर लो सब्सक्राइब एंड बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलना। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं अगले वीडियो में। अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।